सो हेगेज वल्काम बैक मैं न्यू वीडियो गाइज कैसे हो आप लोग आज हम खिलने जारें जीटिया फाइफ और आज हम एक मेगा रेम चैलेंज को कमप्लेट करने जारें और इस चैलेंज में आप लोग देख सकते हो मोटू है पतलू है जॉन दा डॉन है डॉक्टर जटका है चिंगम सर घसीटा राम है तो गईज चलेंज को स्टार्ट करते हैं जो भी इस चैलेंज को जीतेगा उसे काफी बनिया इनाम दिया जाएगा तो देखते हैं गईज इस चैलेंज को कौन जीत पाता है चलिए चैलेंज को स्टार्ट करते हैं गईज आप लोग चैनल पर नहीं है तो चैनल को प्लेज सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आल पसेट कर लिए मेरे निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चलिए चैलेंज को स्टार्ट करते है पहले नमबर पे चलिंज को complete करने जहार है ओर देखते हैं मोटू का challenge, ओर ये नीक करब लाएप कुम्टी सेीव करेंजेंगर और चलिंज चलिंज अपको के साथ निकल चौए हो집ते ह outras, मोटू के लोगी निकल चुका है उता है हाइस बदल रही है अपने आप देख सकतो कैसे रंग बदल रही है अभी रेट है अभी दूसरे कलर हो जाएगी देखे औरेंज हो गई यलो हो गई ओफाई कितनी अच्छ तरीके से ये रंग बदल रही है चलो देखते हैं मोटू का चैलेंज पंक्रे नाच रहें इससे बचबच कर पातें ने कर पाता है और यहां से जार है सीधा और यह कार वाला चक्वाला चलेंज इतना जल्दी और दक्वी, मोटो ने, अब गय European है, चलेंज है helicopter का काफ़ी अच्छी helicopter है, red color का helicopter बैट रहे है, मोटो जो की काफ़ी अच्छी है, और भाई सम हेलिकॉप्टर का भी कलर चेंज हो गया गाईज आप लोग देख सकते हैं कैसे हेलिकॉप्टर भी अपने आप कलर चेंज कर रहा है और ये टायरों के अंदर से ले जाना है हेलिकॉप्टर को थोड़ा मुस्किल है मोटू अराम से बच बच के जा तू देखते हैं इसे मोटू कमपलेट कर पाते हैं और थोड़ा से बचा है और ये complete घुम के फिर से टेर कंदर से जाना है मोटो अराम से काफी बड़ी हेलिकॉप्टर है गाइस मोटो क्या कर रहा है धीरे से बच के निकल अभी बलाश्ट हो जाएगी हेलिकॉप्टर चलेंज हार जाएगा मोटो तू बच बच के निकल जा यार क्या कर रहा हो भाई साथ कैसे हेलिकॉप्टर प्लोट दी और ये नीचे भी गिर गया भाई साथ थोड़ा सा बचा था ये चलेंज और मोटो नीचे गिर गया और गाइस मोटो इस चलेंज को हार चुका है क्योंकि यह नीचे गिर चुका है तो अब जा रहा है चैलेंज को complete करने पतलू तो देखते हैं पतलू के साथ क्या होता है पतलू इस चैलेंज को complete कर पाते नहीं कर पाता है अब देखते हैं गाइस पतलू का चैलेंज और आप लोग भी देखिए और पतलू की विकार कलर चेंजma कर रही है, आप लोड सकते कैसे कलर चेंज यह ब셔야 प्लू था अभी पिंग हो गया कैसे कलर चेंज ब Deixa's कर रहा है प्तलू की विकार अब देखते हैं आगे का चलेंज यहां से सीधा जान है यह तो आसान ही है और थोड़ा सा बचा है और यह कंप्लेट कार का चलेंज हो चुगा है अब आगे का चलेंज हेलिकॉप्टर का तो हेलिकाप्टर बैटने जार है पतलू हेलिकाप्टर बैट भी चुगा है और हेलिकाप्टर वाला चेलेंज थोड़ा मुस्किल है क्योंकि गॉख घूरो चेलेंज में ही मोटु हा रा था तो अब देखते हैं पतलू इसको कमПрेट कर पाते ने कर पाता है काफी ज्यादा मुस्किल है, यह सीधा वारा तो मस्किलाशा है, लेकिन ग्हूम के जो अंदर से जाना वो थोड़ा मुस्किलाशाएज है, अब देखते हैं, पतलू इसे पार कर पाता है, अब यहां से घूमना है, पतलू अराम से बच के, बचके बचके टायर से बचके एक बार टायर में टकराया तेरा बैलेंस बिगड़ जाएगा और भाई पतलू निकल गया ओ भाई साब इतनी आसानी से पतलू ने इस चलेंज को कंप्लेट कर दिया गाईज आप लोग देख सकते हूं और हेलिकॉप्टर को लेंड भी करा दिय एया रधा कितनी असानी से पतलू ने ये चल्हेंज कंप्लेट किया अब आगे का चलन देखते हैं एग और यह मोटर साइकल है कि हृ यह कर Ooh लोड चुका है यह निकल चुछा चैलेंज के लिए अभे ऀचेड़य चैलेंस府 पतलू जीःद पाता है यह नहींघाता है और इ देखते हैं गाज पतलू इसे कम्प्लेट कर पाते हैं और नीचे जा रहें पतलू, अराम से जातू और ये कम्प्लेट भाई सब मोटर साइकल वाला चैलेंज भी कम्प्लेट कर दिया, पतलू ने इतनी असानी से, अब आगे का चलेंज है ये नाव का काफी बड़ी बड़ी नाव नाव बैट रहा है पतलू और नाव का रास्ता काफी चोड़ा है और तीन रास्ता आगे दिखाई दे रहा है देखते हैं आगे जाकर ओहां तीन ही है तो सायद मुझे लगता है किसी भी रास्ते से जाना है बीच वारे रास्ते से जाना है पतलू अराम से पतलू ये पंक्खे नाच रहे हैं इनसे बच के जाना हो काफी बढ़ी है चलो पार कर दिया मुस्किल रास्ता अब यहां से जाना है तीन रास्ता है फिर एक रास्ता हो गया चल यहां से पत्लू निकल मुड़ा गहा गुमा गहा और यह फिर से पंक्खे आ गहा अराम से पत्लू ओ भाई बचके पत्लू यार क्या कर रहा जाए अभी नाव खराब हो जाएगी पानी में डूबो रहा है पंकों से बच बच के निकलना है पतलू तुझे नहीं तो यह नाव खराब होसाईगी पानी में यह टक कर मार के डूबो दे रहे यह पंके चलो गाइस देखते हैं पतलू इसे पार कर पाते हैं ने कर पाते हैं और यह लाश्ट पंका और यह फिर से डूबो दिया चलो, कम से कम पार तो करी दिया और ये थोड़ा सा नावाला चलंग बचा है और ये complete इतने असानी से चलो complete तो कर दिया कम से कम अब आगे का challenge दूसरी काड़ी का, तो पास में जा कर देखते हैं कौन सी कार है और ये भाई साथ देख सकते हो बड़े बड़े चक्को वाला मोसन ट्रक है तो मोसन ट्रक से आगे का चलेंज कंप्लेट करने हैं मोसन ट्रक में बैठने जार है पतलू बैठ जा यार किसी में बैठ जा कॉफी बड़े बड़े मोसन ट्रक है और भाई सा मोसन ट्रक भी कलर चेंज कर रहे हैं अब देखते हैं मोशन ट्रक का चैलन्ज पतलू इसे पार कर पाता है ने कर पाता है यह तो आसान ही लग रहा है गाइस मुझे अब देखते हैं पतलू के साथ क्या होता है और कौफी बड़ी मोशन ट्रक है और अपने आप कलर चेंज कर रहे हैं कैसे देख सकते हो और यहां से फहर गोम के जान उपर अराम से पतलू और यह ऊपर जान यहां से देखते हैं अगा पतलू के साथ क्या होता है यहां तक तो आगया पतलू और थोड़ा सा बचा आ पतलू हराम से और ये complete भाई साब मौसन ट्रक का चलेंज इतनी असानी से पत्लो ने complete कर दिया अब देखते हैं आगे का चलेंज और ये भाई साब देख सकते हो ये ट्रक है फाउजी का ट्रक है ये और भाई साब ये भी color change कर रहा है अपने आप जैसे ही पत्लो इसमें बैठा color change हो गया अपने आप और रेड हो गया भी अभी देखो दूसरा color हो जाएगा अब सारी सारी गाड़ी चेंज हो जड़ी अपने आप color चलो देखते हैं पत्लो इसे पार कर पाता है ने कर पाता है ये फाउजी की ट्रक है और यहां से उपर जाना है ये तो असान ही है और घूम के फिर से उपर जाना है असान ही है गयाज देखते हैं पत्लो इसे पार कर पाता है ने कर पाता है अराम से पत्लो अराम से जातो इसे complete कर देगा और थोड़ा सा बचा है और भाई साब ये complete हो भी गया इतनी आसान इसे पतलू ने ये चैलेंज भी कम्प्लेट कर दिया अब गाइस आगे का चैलेंज दूसरी गारी से कम्प्लेट करना है और ये भाई साब देख सकतो गनो वाला गारी है तो इस से आगे का चैलेंज कम्प्लेट करना है और ये बैट चुकाए पतल्वा है यह यह इस वह कलर ? कर पाते writer पतल्वाराम्से को पतल्वार आमसे तो इस चैलन्स को कंपलेट कर और यह जंप लगा गया चलो शलो यहां से उपर दानाई पिर से वरामसे पतल्य धूछा है और यह उपर आ चुग पकर एच पर सहबurry I उपर जाने किपना उपर जाना यार देखतेयां क्या होता थोडा सा और बचा है और शाट से चल्ज होजाए गहां कंपलेट हो गया क्योंकि आप दूसरी गाड़ी रखी हुया अब आगे का चल्णज इन गाड़ीों से कंपुलेट करना है ये कार है गाई बुगार्टी कार है तो कार बेट चुका है पतलो और नीकल चुका है चेलर्ज के लिए अभी देखते हैं ये चल्ट कर पाता है पतलू या नहीं और निकल चुका है और यह जंप आगा बाई साब कितने बड़े बड़े जंप है आप लोग देख सकते हो वाफी बड़े बड़े जंप है पतलू अराम से नहीं तो इसमें गिर गया तो बाही चल्ट को आर्जाएगा तो और थोड़ा सा बचा हुआ है देखते है क्या होता है पतलू इसे पार कर पाता है नहीं कर पाता है और गाईस आगे फिनिस का बोड़ दिखाई दे रहा है और यह जंप करा दिया और गाईस फिनिस का बोड़ आभी गया गाईस आप लोग देख सकते हो और इस चैल्ट को फिनिस कर दिया ह पतलू ने अब पतलू को दिया जाए काफी बड़ी का इनाम क्योंकि पतलू इस चैनल को जीट चुका है